Interview में कभी-कभी हम ऐसा कुछ बोल जाते हैं, कुछ स्टूडेंट ऐसे बोल जाता है जो इंटरव्यूअर भी हंसते रहेंगे। अगर तुमको मैं बता दूं तो तुम भी हंसते रहोगे। तो आपको दो चीज मैं दिखाना चाहता हूं यहाँ पे। एक्चुअली क्या है, जनरली introduction में ही पता चल जाता है कि इस बंदा को यहां से निकाल दो। <laughs> ठीक है, पहले ही बोलता है कि I pass out from this school, I pass out from this college, I और कुछ तो और चला आगे जाता है पास्ट आउट। ठीक है, कि जैसे वो थोड़ा पास्ट में हुआ था, <laughs> ठीक है, एक दो साल पहले हुआ था, तो उसमें और कर देता है पास्ट आउट। ये दोनों जो फ्रेजल वर्ब है इसका ऐसा मीनिंग है जो सुनोगे तो पगला जाओगे। ये पास आउट का मतलब होता है अनकॉन्शियस, बंदा गिर गया अनकॉन्शियस हो गया, बंदा ने कुछ धूप लग गया अनकॉन्शियस हो गया। तो ये जो पास आउट है वो तो अनकॉन्शियस हो गया। तो आपने जैसे बोला I pass out from this college, तो बोला क्या तुम कॉलेज में अनकॉन्शियस हो गए थे? <laughs> ठीक है, क्या अभी अभी तुम अनकॉन्शियस फील कर रहे हो? तो दूसरा होता है पास्ट आउट, ये तो ऐसे होता ही नहीं है, तो पूरा गलत इंग्लिश है। बट ये एक्चुअल उसका इंग्लिश है पास्ट अवे, जो मर जाता है। तो pass out and past, passed out तो होता नहीं, pass out and that is pass passed away. तो ये दोनों वर्ड इतना नेगेटिव सेंस वाला वर्ड है, इतना घटिया एक हमारा जो स्टेट है उसको आ, उसको डिस्क्राइब करता है। तो ये दोनों वर्ड बिल्कुल interview में कभी ना बोले। और ये ध्यान रखे कि आप उसके बाद बोलोगे मेरे मैंने interview बहुत अच्छा दे के आया हूं, लेकिन ऐसा वर्ड यूज करके आए हो तो आपका इंटरव्यूअर का जो एक्सपेक्टेशन है पहले ही आपसे हो जाता है कि इस बंदा को कुछ भी नहीं आता है। तो इसलिए ये दोनों वर्ड कभी भी इस्तेमाल ना करे इसको एक्सप्लेन करने के लिए, जो आपका interview में तो कभी नहीं होगा। तो this will never use, never ever use. Interview में एकदम कान खोल के सुन लो, pass out and passed out, passed away, ये सब वर्ड का अलग मीनिंग है, वो interview में कभी नहीं आएगा। अब आता है सर फिर क्या आएगा, जैसे मैंने आपको लिख के दे रहा हूं, एकदम ध्यान से देखिए। I am graduated. अब आया असली बात कि हम क्या किया ना, हम ग्रेजुएटेड हुआ है। तो हाँ, आप ये बोल सकते हैं कि अगर आपको ग्रेजुएटेड नहीं सूट कर रहा है, you can say I completed, ये भी बोल सकता है, there is no issue. और बोल सकता है पार्श्यूड, ठीक है, तो आपके पास तीन दे दिया मैंने। जैसे मैं बी कॉलेज से ग्रेजुएटेड हूँ तो I am graduated from B college और I completed engineering from B college, I pursued engineering from B college. तो आपके पास तीन वर्ड है, जो आपको पसंद है अभी से एक पसंद कर लो और वही बताते रहना। एंड ग्रेजुएटेड जो है दैट इज मोर अप्रोप्रिएट, इसलिए ए वाला जो तीन है इसका कोई भी यूज किया जा सकता है। That is the first thing, that is the first impression interview में आपका आएगा, इसलिए आप यहीं से सिलेक्ट करें। लेकिन जब हम स्कूल का बात करेंगे तो स्कूल में तो ग्रेजुएटेड नहीं आएगा ना, तो उसके केस में हम वहां पे कॉम्प्लीटेड ही बोलते हैं जनरली। तो एक ही यूज किया जाए। तो अगर आपने कॉम्प्लीटेड इंजीनियरिंग में बोला, कॉम्प्लीटेड इसमें बोला, तो दोनों सेम वर्ड हो जा रहा है। तो you can say graduated from this college and you can say completed my twelfth, completed my tenth from this school. तो ये आपका बहुत ही सिंपल हो गया। तो मतलब क्या होता है कि एक ऐसा कॉमन मिस्टेक है, बंदा interview में जाते ही पहले पहले एक गलती कर देता है और उसके बाद इंटरव्यूअर अंदर ही अंदर हंसता रहता है कि भाई तू पास आउट तो क्या अनकॉन्शियस हो गया, बोलेगा कुछ नहीं <laughs> लेकिन क्या तू अनकॉन्शियस हो गया, और पास आउट बोल दिया बोलते तो वो हो ही गया, मतलब उसका अंत ही हो गया। तो इसलिए you have to say this word graduated, completed, pursued, and you can for the school आप ये नहीं बोल सकते ग्रेजुएटेड, तो इसके केस में आपको completed the word is the best for this case. तो इसलिए ये ध्यान रखें, interview ऐसा नहीं होता है आपने क्या क्या सही बोल के आया, जैसे बाद में आपने बहुत सारे क्वेश्चन के आंसर अच्छा दे के आया, लेकिन आपका फर्स्ट इंप्रेशन ऐसा जाएगा कि आपका मार्क्स ड्रास्टिकली रिड्यूस हो जाता है। Interview एक ऐसा चीज है जहां पे इंटरव्यूअर चेक ऐसा नहीं करता आपका कितना नॉलेज है, कि उनको भी पता है सारा क्वेश्चन का आंसर एट ए टाइम किसी को नहीं आता है। लेकिन एक चीज होता है कि जो कैंडिडेट हमारे पास आया था उससे हमें अच्छा लगा, इंटरेक्शन करने से हमें अच्छा लगा, ये जो अच्छा लग जाता है इंटरव्यूअर को, फिर आपका मार्क्स एकदम स्काई इज द लिमिट, कितना भी आपको मार्क्स मिल सकता है। और अगर ऐसे गलती करे तो कितना भी डाउन जा सकता है, आप कितना भी टैलेंटेड कैंडिडेट क्यों ना हो। बट ये क्या होता है कि हमारा कॉमन यूज जनरली जो बच्चे कर ही लेता है, इसमें कॉमनली लोग एक बोल देता है और ऐसे बोलता भी रहता है, इसलिए इससे बचे, इस चीज को पहले ध्यान रख के never ever use this in the interview and you have to use this. चलो खुश रहो, यानी गलती interview में कभी मत करना।